नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की वीडियो में। मैं शैलेश कुमार सिंह और टाइम हो चुका है एक बज के सत्रह मिनट और मेरी ट्रेड कंप्लीट हो चुकी है, that's why मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। तो दोस्तों चलिए सबसे पहले चल लेते हैं अपने ग्रुप में और जान लेते हैं कि हमारे सेंटिमेंट्स क्या थे और उसके अकॉर्डिंग हमने आज क्या किया, ठीक है। ऑलराइट, तो दोस्तों आज हमने आठ बज के अठारह मिनट पर मार्केट खुलने से एक घंटे पहले डिस्कस किया था कि आज के जो सेंटिमेंट्स हैं वो पॉजिटिव साइड ज़्यादा हैं, बट थोड़े बहुत निगेटिव साइड भी सेंटिमेंट्स हैं। और साथ ही साथ आज एच डी एफ सी बैंक के इन्वेस्टर डे है तो बहुत सारा डेटा आ सकता है और इसी वजह से बैंक निफ्टी में स्पेशली आज हमें वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकती है। तो हमने डिसाइड किया था कि आज हम करके चलेंगे स्कैल्पिंग। स्कैल्पिंग में हम दोनों ही साइड की मूवमेंट में एंट्री करते हैं, जो एंट्री हमें पहले मिलती है। तो सेटअप के अकॉर्डिंग हमारी पहली एंट्री जो हो रही थी वो अपसाइड हो रही थी, तो हमने डिसाइड किया था कि पहली एंट्री हम अपसाइड करेंगे और वहां पर अगर एसएल हिट होता है तो स्कैल्पिंग में आगे हम आगे दूसरे ट्रिगर्स में काम करेंगे, ठीक है। तो चलिए चलते हैं सीधे चार्ट पर और देख लेते हैं हमारी कहाँ पर एंट्री हुई और at the end of the trade हमें क्या हासिल हुआ। ऑलराइट, तो मार्केट में एक छोटा सा गैप अप था और उसके बाद मार्केट वहाँ पे सस्टेन नहीं कर पाई और मार्केट नीचे गिरती रही। थोड़ा बहुत मार्केट में हमें डाउन साइड मूवमेंट दिखा, बट यहाँ पर हमारा ट्रिगर प्रिंट प्रॉपर नहीं हो पाया था। ShareX ट्रेडर वैलिडेट कीजिएगा, पहले ही कैंडल में हमें ट्रिगर मिल रहा था बट वो ट्रिगर प्रॉपर प्रिंट नहीं हुआ। मार्केट उसे छूकर फिर वापस से नीचे डाउन साइड आना शुरू हो गई, तो हमारी वहाँ पर स्कैल्पिंग बेस एंट्री जो थी अपसाइड वो वहाँ पर नहीं बनी और मार्केट रेड जोन में काम करती रही करती रही और काफ़ी देर इंतजार करने के बाद ShareX ट्रेडर आप लोग टाइम फ्रेम पे वैलिडेट कीजिएगा, सेटिंग लगाकर देखिएगा कि ठीक दस बज के इक्कीस मिनट पर मीन्स यहाँ कहीं पर हमें एक अपसाइड ट्रिगर मिला, ठीक है। इस कैंडल पर हमें एक अपसाइड ट्रिगर मिला और वो अपसाइड ट्रिगर बहुत अच्छा मूव किया और थोड़ी ही देर में हमारी यहाँ पर जो एंट्री बनी उसके टारगेट आ गए, इजीली हमारा टारगेट यहाँ पर आ गया, ठीक है। तो मैंने छियालीस हज़ार तीन सौ की पुट में काम किया था, मैंने इसको सेल किया था आ, और सेल करने के बाद आ, मेरा एसएल बहुत छोटा सा था, वो हिट नहीं हुआ और उसके अगेंस्ट मेरा जो टारगेट था वो बड़ा था और वो टारगेट मेरा ईजिली आ गया। तो मुझे यहाँ पर आज छियालीस हज़ार तीन सौ की पुट में अप्रॉक्सीमेटली तेरह सौ तिरपन रुपये का प्रॉफिट हुआ, ठीक है। और थोड़ी ही देर में ये ट्रेड मेरी कंप्लीट हो गई और उसके बाद रेस्ट ऑफ द डे मैंने कोई भी ट्रेड नहीं लिया और ना ही मैं कोई आगे ट्रेड लूँगा, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि जब मेरा टारगेट आ जाता है मैं उसके बाद एंट्री नहीं करता। यहाँ पर अगर मेरा एसएल हिट हो जाता तो बिल्कुल मैं दोबारा एंट्री करता, बट टारगेट आ गया। हमारे सेंटिमेंट्स के हिसाब से, हमारे सेटअप के हिसाब से मार्केट ने जो मूवमेंट दिखानी थी, जो हमें मूवमेंट चाहिए थी, मार्केट ने दिखाई। हमारे रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से हमारे को जो टारगेट चाहिए था वो हमारा आ गया। एक लॉट में हमने तेरह सौ तिरपन रुपये का प्रॉफिट बुक किया, अपना टारगेट आने पे एग्जिट किया और सेटअप को क्लोज कर दिया, ठीक है। तो ऑलराइट दोस्तों, I am done for the day. अब आपसे मुलाकात होगी कल, और लर्निंग के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और किसी भी तरीके का कोई भी क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में या मुझे मेरी मेल आईडी पर भेज सकते हैं, ठीक है। Thank you so much.